हलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर कितन्शा लाइव क्लिनिक में आपका स्वागत कर रहा हूँ स्वारी आज मैं आपको इंफर्म करना रह गया कि मैं आज दस वजे लाइव होने वाला हूँ शायद आप लोग रामाइड में भी बीजी हो सकते हो अभी ही मैंने रामाइड देखा तो अरजुन जी बेहोश हो गए थे और उनको होश में लाने के लिए वईद्राज की जरूरत हुई और स्वायम हन्मान जी पूरे वईद्य का जो पूरे गर के साथ उठा के ले आए तो तब मुझे मैसूस हुआ कि डॉक्टर की जरूरत वईद्र की जरूरत हर एक लोग को होता है तो हम अभी बहुत संकट वाले समय से गुजर रहे हैं एक लोकडाउन हमने क्लियर किया तब हमने नहीं सोचा था कि फिर से लोकडाउन आएगा तो अभी नए लोकडाउन में एंटर हुए है लोकडाउन टू तो हमारा पेशन्स है वो यहां खतम हो गया है एक फ्रस्टेशन आया हुआ है घर में भी रहते रहते काफी प्रॉब्लेम्स हम फेस कर रहे हैं आज ही मैंने एक वीडियो बनाया है कि हाव टू मेंटेन हार्मोनी इन फेमिली पर्टिकुलरी इन लॉकडाउन पिरियेड क्योंकि घर छोटे होते हैं और कई वार जॉइन फेमिली साथ में रहते हैं हस्बंड वाईप मतलब उसके भाई भावी और आप देखोगे तो पैरेंट्स बच्चे बच्चे के साथ भी जगडा तो इसली क्या होता था कि हम आप शाम को डिनर से रात को सोते वक्त ही सब लोग साथ में होते थे इतना कम समय अब 24 गंटे एक ही माहौल में घर में रहन अधिना है तो उसको इस तरह के प्रॉब्लेम को इस तरह की सिच्चेशन को कैसे हम हैंडल करें तो तो सब को अपना स्पेस दिना चाहिए जो समय आया है उसको कुछ अपर्चिनिटी में हमें कनवर्ड करना है और उसको एक्सेप कर लेना है कि वही नहीं बस यह सब के या लोग डाउन में रहते हैं तो हमें क्या प्रॉब्लेम है हमें भी रहना चाहिए और इस तरह से हम देश्ष्छेवा कर सकते हैं दूसरे मानव जाती का भला कर रहे हैं और गवर्णन भी निश्चित रहेगी कि जब आप इस तरह से कॉरेंटेल में रहोगे तो तो हम प्रकाश नायक कोरोना वाइरस मेडिसिन प्रकाश जी गौवर्मेंट ऑफ इंडिया का जो आईश डिपार्टमेंट है उसकी तरह से भी सभी जगह पे आर्से निकाल स्वर्यार से निकाल थर्टी पोटेंसी में चार गोली चार शाम ऐसे चार दिन लेने का एलान किया हुआ है सभी जगह यही दवाई चल रही है लेकिन एक मैंने रुब्रिक पड़ा है कि फीर ओफ कंटेजियस एपिडेमिक डिजिस मतलब एक कंटिजियस डिजिस है और इपिडेमिक भी है तो जिसको फीर ओफ डिजिस है खासकर के आर्स कई पेशन को दे रहा हूं जो इस तरह से घब़ाए हुए है और खुदको चेप लग जाएगा ऐसा जो लोग सोचते हैं बाकि कुछ लोगों के ऐसा भी होता है कि मुझे तो ठीक है लेकिन दूसरे गरिब लोगों का क्या होगा जिसको रोजी रोटी नहीं है खाना खाने नहीं मिल रहे हैं उनका क्या होगा जो रोज कुछ लोग अपनी फैमिली की चिंता करते हैं कि मुझे तो मेरा कुछ चिंता नहीं है लेकिन मेरे फैमिली का क्या होगा अगर मेरे फादर बिमार हो जाएंगे उनको लग मैंना लग जाएगा तो क्या होगा तर यह ऐसे kitty под तो कुछ लोगों का पल्पिटेशन वगर बढ़ जाता है तो मैं किलकरिया आर्स वन्यम पोटेंसी या टूहंडेड़ पोटेंसी में कुछ देता हूं सुप्षेंटिक टॉक्ष्टार हेलो सुधानश्यू पाथग नमस्ते सर नमस्ते सुधानश्यू प्रकाशनायक हेडेक म stepping medicine है लेकिन किस वजे से हिडेक हो रहा हम देखो अभी तो समर शुरू होगा है तो समर में गर्मी की वज़े से हिडेक हो तो कि तीन बार आप ले सकते हैं कि आप सुमनात दिवान हाई सर मैंसिस टूलेट और प्रोफ्यूस पर्टिकुलर लिए सिंप्रों कौन-कौन पर्टिक दबाई मैं मिलते हैं तो ज्यादातर प्रिफ्य लेट होते हैं लेकीं ऐसे कोच किसीस होते हैं जी महिजों तक पिरिफ्यूस नहीं आते हैं दो महिन न देन के चाहरा मिने तो ऐसे किसी में मैं sulfur 1M या 10M का एक dose देता हूँ उससे periods आजाते है और जो आपने पूछा है उसमें kali carb आप सोच सकते है kali carb for delayed menses होता है graphitis भी delayed menses होता है और आने के बाद वो काफी protected menses late and protected ऐसा rubric है तो kali carb, graphitis, sulfur ये सब medicine आप सोच सकते है lockdown में pimples के लिए क्या करे lockdown हो कि कभी भी हो शेकर मैच pimples सो सबको परेशन करता ही है अभी ही मैंने थोड़े दिन पले ही वीडियो अपलोड किया है मोहासो पे, pimples पे acne और pimples acne एक disease का नाम है और pimples उसका symptoms है तो acne में white heads, black heads, pimples ये सब कुछ आ जाता है तो lockdown में क्या करो आप face wash करते रहो oily face नहीं होने दो और दुसरा की सब घरेलू आप उपचार कीजिए कुछ लोग मुलतान की माटी लगाते है कुछ लोग हली वगर या कुछ न कुछ लगाते रहते है तो अभी आपके wash time है तो आप ये सब लगा के अपनी skin को बहुत अच्छा सा और अच्छा खाना खाओ मैं इन तो junk food अभी avoid करना है pimples के case में मैंने देखा है बहुत spicy और junk food avoid करो skin freshness के लिए बताईए सुफियन टिक्टाश्टा skin freshness के लिए barberis aquifolium mother tincture 10-10-3 बार रोज पानी के साथ लिए उससे आपको काफी फर्क पड़ेगा barbaris aquifolium mother dinge वीजे कुमा रिस्पेक्टेर सर प्लीज suggest some general medicine प्राव नियाज disease प्योर नियाज disease शायदा पुछने चाहते हो कि प्योर नियाज प्योर नियाज सबसे ज़्यादा best common medicine है silicia silicia 30 से काफी कुछ हद तक जो प्योरिया का problem होता है वो ठीक हो जाता है marksol दूसरी दवाई है hackla lava ये सारी दवाई है जो pyoria में काम करती है लेकिन marksol और silicia best दवाई है pyoria के लिए प्योरिया टिक्टोक सार डिपरेशन के लिए बताए क्यों डिपरेशन है वैसा वो तो बताए पले तो डिपरेशन में बहुत सारी दवाई है पले हमें उसका reason ढूना वड़े किसी को business में loss हो गया तो भी डिपरेशन आता है किसी को कोई कुछ बोल लेता है तो भी डिपरेशन आ जाता है कोई love में fail हो गया तो भी डिपरेशन आ जाता है किसी को कोई अपना चाहीता से बिछड़ना हुआ है किसी का love का देत हुआ तो भी डिपरेशन आता है लेकिन इन general netrammur 200 potency में हफते में यह क्या दो बाल लेने से डिपरेशन में काफी भाइदा होता है netrammur 200 एक यह दो हफता हफते में शेखर मत्स लोक्डाउन में पिंपल्स के लिए क्या करें बता दिया है कभी भी पिंपल्स के लिए मैंने बता है वह आप द्यान रखो और मेरा मुआसो पे जो बनाया हुआ वीडियो देखा आप दिपक कुमार होंभी पिजिक मेडिसिन फॉर एंग्जाइटी डिसॉडर और टेंशन रहता है के लिए को जाए गा कैसा कुछ गलत हो जाएगा आजएन्टम नायटिकम लिजिए जो एंग्जाइटी की बात है उसमें आजएन्टम नैटिकम बहुत अच्छा काम करती है आजएन्टम नैटिकम 200 पोटेंसी में सुबशाम सुबशाम पांच दीन लिजीए फिर 10-15 दीन वेट की आप फिर जरूरत पड़े तो फिर से रिपीट कीजिए तो आर्जेंट अम्नाइटिकम बहुत अच्छी दवाईया है इसके लिए विक्रांत अगनी होते है सर पॉलिसिस्टिक किड़नी डिजीज में क्या मेडिसिन ले सीरम ग्रेटिन 4.7 और सीरम इरिया भी ज़्यादा है पोलिस सिस्टिक किड्नी ये हैरी डिटर डीजीज है आप विकरांत ये भी देख लो कि आपके फैमिली में आपके बाई बेहन और फैमिली में किसी कोई प्रॉब्लेम है और ये ठीक होने की संभावना काफी कम है तो मैं इस पर मेडिसिन नहीं बता सकोगा फिर भी एल सिरम क प्रॉब्लाइट 10,000 है क्या क्रोटेलस प्रॉड्यस वने ले सकते वने ज्यादा पड़ेगा आपको लेना हो तो थर्टी में लिए कहीं ब्लड लॉस होता हो कि ऐसा कुछ हो तो या लेकेसीस भी अच्छी दवाई है या लेकेसीस है क्रोटेलस ओराइड इस है कार्बोवे करवाते हैं सर्जरी लेकिन आपको करना नहीं होता है सिर्फ फर्स्ट इयर में डिसेक्शन जो डेट बोड़ी का डिसेक्शन आता है उसमें आपको बोड़ी के पाट्स की समझ आती है आप देख सकते होगा हार्ट कैसा दिखता है किड्नी कैसा दिखती है स्प्लीन लिवर यह सब कैसा दिखते हैं, वो सब आप dead body में और जो muscles है, nerves है, artery है, vein है, वो सब आप देख सकते हो Surgery पढ़ाई में आती है, लेकिन हमें Surgery करनी नहीं होती है, Surgery के पूरा subjects आता है Surgery, gynec, medicine, forensic medicine, जो MBBS वाले पढ़ते हैं, वो सारे subjects होंगी पिदिक में और वो भी English medium है, और वो भी वही book पढ़ते है, जो MBBS के student जो भी author की जो books पढ़ते है वो ही homeopathic के बच्चे हमारी college में पढ़ते है, तो लेकिन Surgery करनी नहीं आती है हमें, लेकिन पढ़ाई आती है राखी मातूर क्या आप हुम्यपिदिक में लेना चाहते हो, admission, कुछ हो तो आप directly मेरा personally contact हमना, कुछ भी आपको guideline चाहिए तो प्रिंस गुपता सर, एक साल से हुम्यपिदिक ले रहा हूं, chronic sinusitis के लिए क्योर नहीं हो रहा है देखो हुम्यपिदिक में ऐसा नहीं है कि आप एकी दवाई छे महीना, आट महीना, साल बल लेते रहो हुम्यपिदिक में जो जरूरत होती है, वो सही दवाई की जरूरत होती है आपकी पूरी हिष्ट्री लेके, एक हम दवाई सिलेक कते हैं, जिसको constitution medicine बोलते हैं और अगर हुम्यपिदिक में दवाई सच हो, तो ही वो इफेक्ट करेगा, लोग बोलते हैं कि हुम्यपिदिक स्लो इफेक्ट कता है, ऐसा नहीं है हुम्यपिदिक में medicine selection बहुत perfect होना चाहिए, तो अगर आप किसका वीडियो देखके या कहीं पढ़के कोई दवाई ले रहे हो तो मत कीजिए, कोई अच्छे हुम्यपिद को आप contact कीजिए, और आपको पका result मिलेगा sinusitis में तो बहुत अच्छे result मिलते हैं, काली बीच medicine है, या तो बहुत सारी medicine है, और allergy से आपको improve होना है, जिस चीज़ की allergy हो, उससे आपको उपर आना है MDN पिट्टी के बारे बताईए, ये सुबर शाम होती है गर्मी में, आपने अनिश मुझे पुछा था और मैंने बताया था कि आप यहां आप आजाना देखो, पित्ती का मेरा separate video है, वो आप देख लीजे, तो पित्ती ऐसी वज़े से होता है कि कोई भी चीज हमारे संपत में आती है, खाने पीने में खास करके, कुछ चीज ऐसी खाने में आती है, हमारी body उसको accept नहीं करती है, हमारी body उसको foreign body समझ के एक react करती है उसको, और formation होता है, गर्मी मिक की सिजन में होता है, और जलन अगर होती हो आपको, तो मैं सजेश करूगा, एपीस 30 potency, एपीस मिली फिशा 30 potency में 3 सूबर 3 शाम लिगे, उससे पित्ती में काफी आराम मिलेगा, और पित्ती की एक सबसे common medicine है, अर्टी का यूरेंस mother tincture, अर्टी का य और गोश, सर, वर्मी अन अट्रोपी का treatment, हुमीपेथिक मेडिसिन से हो सकता है क्या, वर्मी अन अट्रोपी मतलब क्या, अट्रोपी तो समझा गया कि ओ पूर्शन छोटा हो गया है, तो blood supply नहीं मिला, लेकिन वर्मी अन अट्रोपी मतलब क्या, अम्यादास, जो जलसे में है, वो slow acting medicine है, आप देखना की dullness है, और slow acting medicine है, अगर बुखर भी आएगा, तो खूल के बुखर नहीं आएगा, 100 जितना बुखर रहेगा, और आप देखो की corona virus में क्या होता है, disease sudden हो जाता है, आज आपको infection लगा और 2-4 दिन में तो वो सिधा lungs तक पहुंच जाता है, तो आपको ऐसी medicine सिलेक कनी चाहिए, जो fast acting हो, जिसकी effect, जैसे आप homeisica student हो, आपको पता है कि echo night, echo night में क्या है, sudden word, sudden environment, तो जहां भी sudden less हो, जिसकी जो medicine की effect sudden आती हो, ऐसी medicine लेनी चाहिए, तो echo night भी वैसे बहुत अच्छी दवाई है, इस तरह से, लेकिन मैं जल्से में के ल गुल्पित सिंग, sir, help me to quit medicine, name and close up home and, यह दोनों निन की गोली है, और depression की दवाई है, लेकिन आप क्यों ले रहे हो, कब से ले रहे हो, कौन से dose में ले रहे हो, तो आप सही हो, हुमिपितिक दवाई कोई doctors को मिलके select कीजे, और हुमिपितिक के साथ-साथ gradually इसके dose कम कर दीज आप, पले हुमिपितिक दवाई शुरू करो, कोई अच्छे doctor केंडर में, और उसकी दवाई जैसे-जैसे effect होने लगे, साथ में साथ में आप यह दवाई कम करते जाओ, मन से थोड़े strong हो जाओ, योगा और meditation है, कुछ motivational speed सुदो, उससे आपका confidence बढ़ेगा, ज्यादा तरे depression वगर है, हमारी मन की कमज़ोरी से होता है, तो हमें strong होने की जरूरत है, और जो चीज़ से effect हुए है, उससे छुटकरा पाने की जरूरत है, वीर, विक्रम, यूर रिक्वेस्टेट तो कैंडली, वीचीज दे प्रिवेंटिव मेडिस्टीन फॉर हर्पीस जनाइटल्स, हर्पीस का चेव इस्वली आउटसाइड सेक्स करते हैं, तब ज्यादा चांसिस हैं, तो मैं एक बोलता हूँ कि अवेट आउटसाइड सेक्स, अगर करना ही है, तो आप प्रिकोशन लेके कीजिए, दुखता कि उसकी प्रिवेंटिव मेडिस्टीन नहीं होती है, जब भी कोई भी हर्पीस है, वो वाइरल इंफेक्शन है, तो जब भी हमारी इमिनिटी लो हो जाती है, तो हमें ये प्रॉब्लेम हो जाता है, इंफेक् कर सकता है, लेकिन आपकी इमिनिटी बढ़ा हो, और उसके लिए प्रिकोशन मेडिसीन ही लिए, समीरो गोश्वर, प्लीज हैल्प मी, क्या आपने पूछा, वो अभी क्वेशन चला गया, आप पूरा क्वेशन पूछिए, इजय कुमर रिस्पेक्टेट सर्पिर याज डि सकार, फॉर्मेशन, थेंक यू, थियोसी निनम करके मेडिसीन है, थियोसी निनम और क्यलकरिय अफ्लोर, यह दो मेडिसीन ऐसी है, जो सकार डिजॉल करने में प्रॉब्लम, हेल्प करता है, थियोसी निनम आप 6x, ट्रैक्चुरेशन में लिए, ओ तीन बार कुछ लंबे सम में तक लिए, और क्यलकरिय अफ्लोर 30 पोटेंसी में तिन-तिन गोली तिन बार लिए, उससे सकार डिजॉल हो जाएगा, सचिन कुमार, सरवाइफ है, साइटीका का दर्थ है, वन मन पले हुआ था, जो एलोपेटिक मेडिसीन से ठीक हो गया था, अब कभी, जमीन पर मेडिसीन, देखो साइटीका का दर्थ 30 स में बहुत कम एज है, इसली नहीं होना चाहिए, सिवाई कि बहुत हेवी बॉड़ी हो तो यह हो सकता है, तो अभी ही ओ रीकवर हुए है, तो थोड़े आप ध्यान रखिए, एक तो सपोर्ट लेके ही बैठिए, जब भी पेशिट सबस्य नहीं हो, और हो जाए उसके बाद रोपतर रीकों सब्सक्राइब को एक काम की बादे कान्स़ाइब और की, अब बताए, ऐसी अक्सराइब का सब्सक्राइब के पास अधार का और बार्भी में आप को eligibility कि जरूर्थ समीर और गोश बहुत ज्यादा बैलेंस प्रॉब्लेम है वाइल वाकिंग एंड श्टेंडिंग विद वर्मियन एट्रोपी कुछ बताइए तो ज्यादा तर मैं आपका क्वेश्चन नहीं समझ रहा हूं आपको इंबैलेंस का प्रॉब्लेम है शायद मैं वर्मियन इस नहीं है शशी चोदरी सर रात को नीन नहीं आती है डिप्रेशन भी है कलीफोस सटी एंड पैसी फ्लोरा क्यू पैसी फ्लोरा मदर धिंचर में दस दस मुं तीन बार और कालीफोस सटी पोटेंसी में तिन तिन गुली तीन बार सर हमफुल टू टेक राइकोपोलियों 200 डेली वाट सैपन इफी रिपीट मैडिसीन प्रोटेंसी जरूरत नहीं है मतलब इतना कोई हमफुल नहीं होगा लेकिन रोज एक बाल लेते हो तो दस पंदर दिन लेके बंद कर दो हो में विदी को सही दवाई होगी तो ही एसर करे सही मेडिसीन नॉट फ्रिक्वेंट रिपीटेशन हम सिंगल डोज में भी रिजल देते हैं एक डोज आध दे दिया वन्यम का फी चार शे मिना आंट मिना तक भी कोई दवाई नहीं देते हैं पलाश सरकार मेल 68 एडियर स्लिपिंग डिसॉडर सिंस लाश्ट टू यह टॉकिंग लाफिंग मोशन ओफ हैंड फीट दूरिंग स्लीव एमारे ब्रेन नॉर्मल टेक अलोपेदिक मेडिसीन फोर बीपी सुगर प्लीज सजेस्ट मेडिसीन हो सकता है कि 68 यह में एट्रोफी हो सकता है लेकिन आप बोल रहे हो कि ब्रेन में एट्रोफी मतलब ब्रेन में ब्लड शप्लाइ कम पहुंच रहा हो तो भी हो सकता है बराता का थटी पोटेंसी तिन गुली 3 बार और एविन सटायवा मदर टिंचर दस दस बून तीन बार बराटा का 30 पोटेंसी उससे काफी की फर्क पड़ेगा राखी माथूर थैंक्स के तन सर यू आर वेरी हमबल एंड गूड थैंक यू राखी थैंक यू नितिन दर्वास सर्व मैं ओल्ड अल्ट्रा साउंड शोज पूर ब्लड फ्लो टू जनाइटल एंडी मेडिसीन इन दिस के एज 43 ऐसा क्यों होता है क्यों सप्लाइब पूर है मैंने तो आज सक मेरी 30 एस के प्रेक्टिस में एक्वी पेशन्स को जनाइटल का ब्लड फ्लो चेक नहीं करवाया है और अगर ब्लड फ्लो टूर है तो उसका रीजन देखो यूजरी ऐसा कभी नहीं होता है प्लाश सरकार फिमेल 28 येर ओल्ड थूजर 30 पोटेंसी में 3-3 गुली 3 बार और दूसरी दवाई है काफी और भी मेडिसीन है जो सिष्ट में यूजर होता है लेकिन आप थूजर ट्राय करके देखिए या तो सिष्ट हो सकता है या तो लेकिन आप रथोलीन सिष्ट लिख रहे है तो वह पक्का सिष्टी सब्सक्राइब करना पड़ेगा क्योंकि आपने उस वक्त नहीं दिया होगा तो आप निट का एक्जाम देखे बिएचे में इडिविशन ले सकते है ब्रेन एट्रोफी तो बेराटा का थर्टी पोटेंसी तिन तिन गुली तिन बार उससे ब्रेन में ब्लड सप्टाई शुरू हो गया और एवेना सटैवा मदर डिंजर अजम अली हलो सर हुमारी गल्फ्रेंड को लिकोरिया है लिकोरिया है साथ साल से और इकानास बहुत है और खुन भी कमी भी है 10.7 खुन है और बुक भी नहीं लगती है एज 22 यह है वेट 37 केजी अलफा अलफा मदर टिंजर दीजे अलफा अलफा क्यू दस दस बुन तीन बार और लिकोरिया के लिए आप कोक्यूलस 30 पोटेंसी कोक्यूलस 30 पोटेंसी तिन तिन गुली तीन बार लिजे और इस करवा हो अच्छा खाना खिला हो जो हेल्दी फूड है वो खिला हो आप टॉम एंड जैरी स्नीजिंग इन मॉर्निंग अप्टर देट वाम कोराईजा फ्रम दे नौस कोराईजा फ्रम दे नौस उसके बाद थ्रोट में इचिंग मुकस आता है गले में अब स्नीजिंग इन दे मॉर्निंग अप्टर दे वाम कोराईजा फ्रम दे नौस उसके बाद थ्रोट में इचिंग मुकस आता है गले में अब सोलेनम लाइकरपस करके दवाएं सोलेनम लाइकरपस 30 पोटेंसी में तीन तीन गुली तीन बाली ये ड्रक्स बिकार जीत एर नी पेइन है एज 35 एर नी पेइन मतलब नी पेइन होगा सिंपल तो रश्टोग 30 तीन गुली तीन बाल सर पित्ती में हल्दी शाद भी लेख सकते हैं ले सकते हैं अगर आपको देखना है कि आपको कौन सी चीज की अलर्जी है जो चीज की अलर्जी है उसको ये अवाइड करना है एमार यू इसिक्ट्रोब प्लार्म टेबलेट 10MG एंड नाइट्रोब हाई एमजी 3S से ले रहा हूं अंडर साइकार्टर की डिसोड हाउ टू कम आउट इस डिप्रेशन के लिए श्राटिंग में गुड रिजल्ट था अच्छे होमीबिक डॉक्टर को आप कंसल्ट करो पक्का आपको रिजल्ट मिलेगा समियाना गोश्ष और बहुत ज्यादा बैलेंस प्रॉब्लेम वाइल वाइल वाकिंग एंड श्टेंडिंग है आर्नी का 30 पोटेंसी तिन तिन गुली तिन बाली यह स्वंडिलाइटिस क लिए को पीछे करना है आगे करना है ऐ कि साइड में के इससरुकर करना है और आगे जुक्ते ज्यादा काम नहीं करना है वाइट देंट आप सिंस वन एर राय पपड़ी निकलता है है बहुत राय है विटाव टीचिंग टॉल शुपर बॉय होट पेशन डिजायर स्वीट मीट डिजायर अलॉन कॉंफिदेंस लो विट फियर 28 मिल प्लीस सजेश्ट मेडिसीन लाइकोपोडियम 30 लाइकोपोडियम 200 पोटेंसी वन सभी कौनसी कमपनी के डिलूशन और मदर टिंजल अच्छे रिजल्ट्स देते हैं लोग रैक्विक कमनी के बहुत खरीदते हैं मैंने आज सक मेरी प्रेक्टीस में मेरे गर में कि कहीं पर भी रैकविक के डिलूशन नहीं खरीदे हैं इंडियन कमनी है विल है तो विल्मर शौबे डबली ऐसाई जिसको बोलते हैं वो अब यूज कर सकते हैं कुमार अभिशेक सर प्लीज हेल्प मी और जनाइटल हर्पीस पॉर फीमेल प्लीज सजेश्ट मेडिसीन हर्पीस में रश्टोक स्थर्टी दीजिए आप लेकिन इम्मिनिटी बढ़ानी उसको भी हो सकता है तो कि कोई अच्छे उम्मीपित के पास से सजेश्ट करवायो लाच्ट मुद्वन से टॉंसील स्रेड हो गया है मुझे गेस्टिक है बलाडोना है पासल मर्क्सॉल फैटोला का ये आराम नहीं हुआ अरे वाह माउट से टॉंसील रेड हो गया है प्रॉब्लेम है और थ्रोट का भी प्रॉब्लेम है बाकि आपने जो भी दवाया लिया है वो सब सही है नीतिन दरूला थैंक यू अरे वा नीतिन दरूला टॉम एंजेरी मेरे मदर 49 एस बोड़ी के नवग के अंदर चिटी चलती जैसा फिलिंग होता है हाई बीपी का एलोपेथिक मेडिसीन चल रहा है रिलिजिस मेनिया है ओल्ड एज का प्रॉब्लेम है और चिटी उसको बोलते है फॉर्मिकेशन्स और एपी सर्टी दीजे आप एपी सर्टी पोटेंसी तिन तिन गुली तिन बार अमीत कुमार सर दुआ और महक बरदाश नहीं होता है क्या होता है शर्दी होता है दुए से और महक से स्मेल से सबाडिला लिए सबाडिला थर्टी पोटेंसी अब मैं लाश क्रेशन ले रहा हूँ बाद में ये लाइप लिनिक को यहीं खतम करेंगे सर मैंने भी फार्मासिक है और होमयोपिधिक की नौलेज भी रखता हूँ क्या jsmeलोपिदिक के साथ होमयोपिधिक प्रेक्टिस कर सकता हूँ अगर आपको एक बीबी से संतोष है तो दूसरी बीबी क्यों करना है मुझे भी अलोपिदिक का नौलेज है मेरे फादर भी MBBS डॉक्टर थे और मैंने एडिविशन इसले ही लिया कि मैं हुमिविदिक डॉक्टर बनके अलोपिटिक प्रेक्टिस करूगा लेकिन शुरू से ही मैंने देखा की हुमिविदिक के जो स्कूब है बहुत वाइड है मतलब मैं आज ना मेरे एरिया में wastewater में ना मेरे सिटी में ना मेरे कंट्री में मैं बाहब के पेशन्स को भी देखता हूँ तो हुमिविदिक जब सब कुछ ही देता है तो एलोपिदिक क्या जरूरत है हम्यादास हैट्स ओप सर्प्रॉम डॉक्टर बीच चंद्रारा कॉलेज भुवनेश्वर और कुछ भी कभी कोई भी जरूरत है तो आप मेरे नंबर पर आपका नाम के साथ वाट्सेप कर दीजना हम कॉंटेक्ट में रहेंगे मेरे वीडियो देखते रहना आज ही मैंने एक मेफाइट इस पर वीडियो रखा है जो वूपिंग अपकी मेडिसिन है और ऐसे ही मट्रिय रेमेडिका की बहुत अच्छी एच्छी रेमेडिका वीडियो में रखता हूं तो आज का यही लाइव क्लिनिक यही खत्म करते हैं अगले वेनस्टे को टैन पीम को हम फिर से मिलेंगे जैहिन शुबरातरी